प्यारे बच्चों, कक्षा पाँच अंग्रेजी, lesson eight, a Jinn whom no one liked, एक जिन जिसको कोई पसंद नहीं करता था। तो ये अपना पाठ है, इसको अपने देखते हैं। देखिए, you have heard the story of Jinn and the magic lamp और चिराग का जिन। आपने, क्या आपने जिन तथा जादुई चिराग या जादुई चिराग का जिन या चिराग का जिन की कहानी सुनी है? सुनी है? अगर सुनी है तो yes I have heard the story of Chirag का जिन। हाँ, मैंने चिराग का जिन की कहानी सुनी है। अगर नहीं सुनी है तो no I have not heard the story of Chirag का जिन। Do you know how the Jinn came out of the lamp? क्या आप जानते हैं कि जिन चिराग में से बाहर कैसे आता था? जानते हैं? ठीक है, अगर आप स्टोरी पढ़ेंगे तो आप जान जाएंगे। तो इसका उत्तर आप देंगे yes, whenever something rubbed the lamp the Jinn used to came out of it. हाँ, जब भी कोई व्यक्ति चिराग को रगड़ता था जिन उसमें से बाहर आ जाया करता था। Jinn of lamp is known to fulfil the wishes of people. ठीक है, जिन चिराग के जिन को लोगों की इच्छाओं, इच्छा पूरी करने वाले के रूप में जाना जाता है। Can a Jinn be over ever unhappy? क्या एक जिन भी कभी दुखी हो सकता है? ठीक है, तो देखिए पहले का उत्तर yes, if the people do not like the Jinn he may become unhappy. हाँ, यदि लोग जिन को पसंद नहीं करते तब वह दुखी हो सकता है। Let's read and find out. आओ पढ़ते हैं तथा पता लगाते हैं। Once upon a time there was a Jinn. एक बार एक जिन था। But this particular Jinn was famous for spoiling things up. लेकिन यह विशेष जिन चीज़ों कामों को बिगाड़ने के लिए प्रख्यात था। ठीक है, काम बिगाड़ देता था ये। Whenever something rubbed the magic lamp he would came out and say what is your wish. जब भी कोई जादुई चिराग को रगड़ता तब वह बाहर आता और कहता आपकी इच्छा क्या है। Then a great cloud of smoke would appear. तब क्या होता, फिर विशाल धुएं का एक बादल प्रकट होता। Hundreds of things would fly through the air. हजारों चीजें हवा में उड़ती। When something wanted something he would bring a covered in so much dust that nobody want to even touch it.
ठीक है, जब कोई किसी वस्तु को चाहता वह उसे इतनी धूल से ढकी हुई लाता कि कोई भी उसे छूना भी नहीं चाहता था। So silly were his mistakes that no one liked the magic lamp. उसकी गलतियाँ इतनी मूर्खतापूर्ण थी कि कोई भी उस जादुई चिराग को पसंद नहीं करता था। So the jinn did not come out for years. इसलिए जिन वर्षों तक बाहर नहीं आया। One day a lonely boy named Pankaj found the lamp. एक दिन पंकज नाम के अकेले लड़के ने उस चिराग को पा लिया। He heard the sad cries of jinn. उसने उस जिन की उदासी भरी चीखें सुनी। So he decided to try to become his friend. इसलिए उसने उसका मित्र बनने का निश्चय किया, फैसला किया। The wish he asked to, to be generated was to be able to enter and leave the lamp. उसने जो इच्छा पूरी होना मांगी वह थी उस चिराग में प्रवेश करने तथा चिराग को छोड़ देने योग्य होना। ठीक है। The jinn was happy to grant this wish. अब क्या हुआ, जिन इस इच्छा को स्वीकार कर खुश हुआ। It wasn't that he was a bad jinn. एक लाइन रह गई इसके अंदर, देखिए। As soon as Pankaj entered the lamp he could see what the jinn's problem was. जैसे ही पंकज ने चिराग में प्रवेश किया वह देख पाया कि जिन की क्या समस्या थी। It wasn't that he was a bad jinn. ऐसा नहीं था कि वह एक बुरा जिन था। It was just that he was untidy. ठीक है, अब देखिए कि वह अव्यवस्थित था। क्या था? यह सिर्फ ऐसा था कि वह अव्यवस्थित था। In the lamp everything was thrown all over the palace, whether it be jewellery, books, boats and camels. चिराग में प्रत्येक चीज को को सभी और स्थानों पर फेंका हुआ था, चाहे वह आभूषण हो, किताबें हों, नावें हों या ऊँट हो। ठीक है, सब चीज़ों को इधर उधर फेंका हुआ था। It was clear that the palace had not been cleaned for years. यह निश्चित था कि उस स्थान को वर्षों से साफ नहीं किया गया था। Pick up anything and a cloud of dust would fly up. किसी भी चीज़ को उठाओ और धूल का बादल उड़ जाए। ठीक है, इतनी धूल ही धूल उसके अंदर जमी हुई थी। पंकज वाज सरप्राइज्ड, पंकज आश्चर्यचकित हुआ। The Jinn felt ashamed and apologized. जिन ने शर्मिंदगी महसूस की और क्षमा याचना की। He said that Jinn's job was very important, that he had no time to cleaning. उसने कहा कि एक जिन का कार्य बहुत महत्वपूर्ण होता था तथा उसके पास सफाई के लिए समय नहीं होता था। But Pankaj remembered his mother's advice. परंतु पंकज को अपनी माँ की सलाह याद थी, उसको याद किया। क्या थी उसकी? He told that the jinn jinn that it was important to keep all his things in order. ठीक है, उसने जिन को बताया कि उसकी सभी चीज़ों को ठीक से अर्थात सुव्यवस्थित रखना महत्वपूर्ण था। And so they decided to give up the palace a good clean. उन्होंने उस स्थान को पूर्ण सफाई करने का निश्चय किया। It took them quite a few days. ऐसा करने में उन्हें कुछ दिन लगे, क्योंकि सभी चीज़ों पर धूल मिट्टी जमा थी, इसलिए उनको कुछ दिन लगे। When they finished everything was gleaming and in its correct place. जब उन्होंने समाप्त किया, प्रत्येक चीज चमक रही थी तथा इसके सही स्थान पर थी। Now it was very easy to whatever gift was asked for and to get it without breaking anything. ठीक है, अब क्या था, अब जो भी उपहार मांगा जाए उसे ढूंढना बहुत आसान था और बिना किसी चीज को तोड़े प्राप्त किया जा सकता था। And so the jinn began to be respected and like liked once more. और इसीलिए जिन को एक बार पुनः आदर दिया जाने लगा तथा पसंद किया जाने लगा। He learned that nothing great can be achieved without order and cleanness in all things. क्या किया उसने, क्या सीखा? उसने सीखा कि सभी चीज़ों को सुव्यवस्थित रखे बिना तथा सफाई के बिना कुछ भी बड़ा प्राप्त नहीं किया जा सकता।
ठीक है ना, ये लेखक का नाम है पेड्रो पेब्लो सैक्रिस्टन। ठीक है, अब देखिए जिन, जिन आपको पता है जिन जिन होता है। ठीक है, स्पॉइल काम बिगाड़ना, अनटिडी नॉट नेट अव्यवस्थित मतलब जो व्यवस्थित नहीं हो, अपोलज क्षमा मांगना, इन ऑर्डर जैसे जैसा होना चाहिए, ए गुड क्लीन पूर्ण सफाई, ग्लेमिंग चमकती हुई, अचीव प्राप्त करना। अब देखिए rearrange the following sentences and put them in put them in correct order according to the story. तो ये आपको अपने आप करना है। करना क्या है इसके अंदर ये देख लीजिए कि आपको सेंटेंस पढ़ने हैं और सेंटेंस को क्रम से व्यवस्थित करना है कि पहले क्या हुआ। भाई पहले मान लो लिख देगा कि कमरा साफ किया तो कमरा साफ थोड़ा ही किया पहले, पहले तो मान लो वो रोहित ने देखा फिर अंदर गया, ऐसे करके आपको स्टोरी के अंदर जैसे जैसे सेंटेंस आए वैसे वैसे आपको इसके अंदर इसको सुव्यवस्थित करना है। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ये आप क्वेश्चंस देख लीजिए। आंसर द पहला question, what happens when some rubs the magic lamp. जब क्या घटना घटित होती थी जब कोई जादुई चिराग को रगड़ता है तो क्या, क्या होता था। ठीक है, तो वो कहता था कि आपकी इच्छा क्या है। तो देखिए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, when someone rubs a magic lamp a jinn will will come out and say what is your wish. ठीक है, जब एक जादुई चिराग को रगड़ता, कोई एक जादुई चिराग को रगड़ता, एक जिन बाहर निकलता तथा कहता कि आपकी इच्छा क्या है। What does the jinn do, जिन क्या करता है, क्या करता है, जिन इच्छाएं पूरी करता है। The jinn fulfils the asked wishes. ठीक है, जिन मांगी गई इच्छाओं के को पूरी करता है, इच्छाओं की पूर्ति करता है। What do you think Pankaj asked the jinn to let him enter the lamp. ठीक है, आप क्या सोचते हो कि पंकज ने जिन से चिराग में जाने की अनुमति क्यों चाही। ठीक है, क्यों चाही, क्योंकि वो जानना चाहता था पंकज वास्तव में इसकी वास्तव में समस्या क्या है। ठीक है, कि ये बाहर क्यों नहीं आना चाहता। तो उसका उत्तर क्या हो जाएगा, we think that Pankaj wanted to see what is the jinn's problem was. ठीक है, कि जिन की समस्या क्या थी यह जानना चाहता था। Why did jinn feel ashamed, जिन शर्मिंदा महसूस क्यों करता था, क्यों करता था शर्मिंदा महसूस। ठीक है, तो देखिए क्योंकि उसकी सब चीज़ें अव्यवस्थित थी। The jinn felt ashamed because he was untidy with all his things. ठीक है, तो क्योंकि उसकी जो व्यवस्थाएँ थी वो सही नहीं थी, इसलिए उसको शर्मिंदा होना पड़ता था। What advice did Pankaj mother give Pankaj की माताजी ने क्या सलाह दी? माँ ने क्या सलाह दी? Pankaj mother mother gave advice to keep all things in order Pankaj की माँ ने सभी चीज़ों को सुव्यवस्थित रखने की सलाह दी। Why did people begin to respect the jinn again लोग दोबारा जिन का आदर क्यों करने लगे? क्यों करने लगे? क्योंकि जो उसको दोबारा उसने अपनी चीज़ें व्यवस्थित कर ली। ठीक है तो आंसर क्या हो जाएगा? People began to respect the jinn again because he began to give the asked gift in a good clean लोग दोबारा जिन का आदर करने लगे क्योंकि वह मांगे गए उपहार को पूर्ण सफ़ाई से देने लग गया था। ठीक है, ये पहली है पजल्स, इसको आप हल कर सकते हैं। अब देख लीजिए, ये देखिए, fill in the blanks with appro appropriate word words from the box. ठीक है, आपको सही शब्द को भरना है, इसके अंदर उपयुक्त शब्द का प्रयोग करते हुए खाली स्थान को भरना है। तो देख लीजिए, the teacher teacher used a duster to the black board. Duster किसके लिए यूज किया जाता है? ठीक है, ठीक है, टू रब द, ठीक है ना, ये हो जाएगा पहले का। ठीक है ना, always speak the truth is good, क्या है ये गुड, ये गुड एडवाइस है, एडवाइस नंबर टू हो जाएगा इसका। Sunil keeps his things proper palace, his room never looks untidy हो जाएगा इसका थ्री नंबर। अब फोर्थ देखिए, Mahesh Mahesh goes to cheap gutka, he has white teeth, ठीक है, ग्लेमिंग वाइट टीथ, चमकते हुए मतलब, ठीक है, ये आ जाएगा चौथे के अंदर, ये चार नंबर के अंदर आ जाएगा। अब पांचवा देखिए, Neeraj for his rude behaviour, Neeraj ठीक है क्या है, अपोलोज्ड, हाँ ठीक है, अपोलोज्ड हो जाएगा इसका, ये रहा, मतलब उसको क्षमा याचना करनी पड़ती है, ठीक है, ये पाँच नंबर के अंदर आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए, read the following sentences from the lesson, Pankaj found the lamp, ठीक है, ये आपको lesson में से फाउंड करने हैं। ठीक है, आपको बता देते हैं कि ये वाक्य सिंपल पास्ट टेंस के हैं, इसका प्रयोग भूतकाल में घटित होने वाले कार्य के बारे में पता लगता है।
तो पास्ट टेंस इसका यूज करना है आपको। गो वेंट हो जाएगा, ठीक है ना, राइट का रोट हो जाएगा, ठीक है, कंप्लीट कंप्लीटेड हो जाएगा, ठीक है, मेक का मेक्ड मेड हो जाएगा, मेक का मेड हो जाएगा, और आस्क आस्क्ड हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए Nitish went, W E N T went हो जाएगा। राजू राइट, राइट का क्या हो जाएगा, दूसरे नंबर का रोट, ठीक है। ये देखिए ये वेंट हो जाएगा पहले का वेंट, ठीक है, ये रोट हो जाएगा रोट, ठीक है, और तीसरे का इसके साथ डी और लग जाएगा कंप्लीटेड, ये मेड हो जाएगा M A D E made, ठीक है ना, और ये हो जाएगा ई डी और लग जाएगा इसके साथ आस्क्ड, ठीक है। अब देखिए एक्टिविटी फोर्थ, ठीक है, what wish will you ask for if you happen to meet a jinn. आप कौन सी इच्छा मांगोगे अगर आप एक जिन से मिलते हैं, अपने दोस्तों के साथ विचार विमर्श करें और इसको पता लगाएँ, ये आपको क्लास में करना है, ठीक है ना। तो ये देख लीजिए, draw a picture of jinn and a magic lamp on a chart paper and write a paragraph on it describing what the jinn does, ठीक है। आपको क्या करना है, एक चार्ट बनाना है, इसके अंदर जिन की शक्तियों के मतलब जिन के बारे में आपको लिखना है, ठीक है ना, कि जिन क्या कर सकता है, एक गद्यांश लिखना है इसके बारे में, ठीक है। तो ये आपका लेसन पूरा हो गया है। आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो इसको शेयर करें और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।